स्वागत है आप सभी का पोषण ट्रैकर हेल्पलाइन में। सो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं फैमिली सर्वे से रिलेटेड कुछ जानकारियाँ आप सभी के साथ शेयर करने वाले हैं। आप सभी वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहेगा। फैमिली सर्वे से संबंधित काफ़ी ऐसे सवाल हैं जो आपके मन में चल रहे हैं और इससे पिछली वाली वीडियो जो हमने फैमिली सर्वे कैसे करना है वो टॉपिक आप सभी के साथ शेयर किया था, उसमें आप सभी ने बहुत सारे प्यारे प्यारे कमेंट्स किए थे। और आप सभी जब हमें कमेंट करके पूछते हैं, किसी भी सवाल का जवाब पूछते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है। तो आप सभी इसी प्रकार से हमारे साथ जुड़े रहेगा। पोषण ट्रैकर हेल्पलाइन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आप सभी ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन घंटी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप सभी को हमारी इसी प्रकार की पोषण ट्रैकर से नई नई जानकारियाँ सबसे पहले देखने को मिल पाएगी। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। पिछली वाली वीडियो में आपने क्या क्या सवाल पूछे हैं उनके जवाब भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। एंड यहाँ पे हम फैमिली सर्वे से संबंधित कुछ जानकारियाँ भी आपके साथ शेयर करेंगे, जैसे कि आप सभी को फैमिली सर्वे क्या करना आवश्यक है और दादा दादी के नेम से कैसे फैमिली सर्वे कर सकते हैं, यानी दादा दादी को कैसे घर का मुखिया हेड बना सकते हैं, क्या फैमिली सर्वे पूरे क्षेत्र का करना है, कुछ इसी प्रकार के सवाल भी आप सभी के हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी फैमिली सर्वे इस प्रकार से करते हैं। यहाँ पे फैमिली सर्वे आप सभी ने कर लिया होगा, जितने भी फैमिली आपने जोड़ चुके होंगे अभी तक, यानी जितने भी आपके क्षेत्र में परिवार आते हैं, मान लीजिए कि आपके पूरे आंगनबाड़ी सेंटर के अकॉर्डिंग जितना भी आपका फैमिली सर्वे है, डाटा है, उसको आपको पोषण ट्रैकर में फिलअप करना है या फिर नहीं करना है। तो यहाँ पे पोषण ट्रैकर में फैमिली सर्वे तो आपको पूरा ही करना है, जितना भी आपके आंगनबाड़ी सेंटर के अंतर्गत आपका जो डाटा है, सर्वे है, उन सभी परिवार को आपको यहाँ पे जोड़ना है। इस तरह से आप लोग कितने परिवार जोड़ चुके हैं उनकी लिस्ट आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ एक ही परिवार जुड़ा हुआ है, बाकी जो भी परिवार हैं क्षेत्र के अंदर आते हैं उनको यहाँ पे जोड़ना बाकी है। अभी आपके जितने भी लाभार्थी पंजीकृत हैं, बच्चे पंजीकृत हैं, उनके अकॉर्डिंग आप लोग उनके परिवार को यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा। बाद में आप सभी लोग धीरे-धीरे करके अपना सारा डाटा यहाँ पे फिल कर सकते हैं। एंड तीसरी बात हम लोग यहाँ पे देख, जैसे हमें किसी भी लाभार्थी का न्यू रजिस्ट्रेशन करना होता है, यानी उसको यहाँ पे जोड़ना होता है, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे घर का हेड को यहाँ पे ऐड करते हैं। घर का मुखिया हम लोग यहाँ पे ऐड कर लेंगे तो उसकी एक फ़ाइल बन जाएगी। इस तरह से फाइल बन जाती है। एंड उसके बाद हम उसके घर का न्यू मेंबर यानी सदस्यों को जोड़ते रहते हैं उस फाइल के अंदर। तो यहाँ पे न्यू मेंबर को जोड़ने के लिए, नया परिवार जोड़ने के लिए आपको नीचे यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोग को दिखाई दे रहा है चिन्ह, आप लोग इसे क्लिक करेंगे। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे इस तरह का पेज ओपन हो जाता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे आती है कि हमें घर का मुखिया किसको रखना है, सबके घर में घर का मुखिया अधिकतर माता ही होती है। इनके घर में दादी जी के नाम से घर का मुखिया है तो हम यहाँ पे दादी जी का ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है, उसको कैसे ऐड करेंगे? तो आप लोग यहाँ पे माँ के ही नेम से ही फैमिली को मुखिया बनाएंगे। आप लोग के भले ही घर में फैमिली हेड दादाजी हो सकते हैं, पापा हो सकते हैं एंड मम्मी हो सकती है, यानी माँ और पिताजी, दादाजी, दादी जी हो सकते हैं, लेकिन आप लोग यहाँ पे माँ के नेम से ही फाइल बना सकते हैं। जिनके घर में माता माँ की डेथ हो चुकी है तो वो आप लोग डेथ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उन्हें मृत्यु दिखा सकते हैं। ऐसी कंडीशन में मृत्यु दिखाने के बाद आपको फादर का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप लोग उन्हें फादर के नेम से उनकी फ़ाइल बना सकते हैं, यानी फादर को घर का मुखिया बना सकते हैं। यहाँ पे आप लोग मान लीजिए कि किसी के घर में पिताजी मुखिया हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप लोग पिताजी को मुखिया बनाएंगे तो, और उनकी माताजी भी हैं, लेकिन माताजी को आप लोग डेथ तो नहीं दिखा सकते। यहाँ पे आपको फादर का ऑप्शन घर का मुखिया दिखाने के लिए माँ को डेथ दिखाना पड़ेगा, और माँ की डेथ नहीं हुई है तो आप लोग डेथ भी नहीं दिखा सकते हैं, उन्हें मृतक भी नहीं दिखा सकते हैं। तो इसीलिए आप लोग माँ के नेम से ही फाइल बनाइएगा। जितने भी परिवार हैं आपके, आप लोग माता के नाम से ही ऐड कीजिएगा। हो सकता है एक दो दिन में नई अपडेट आ जाएगी, उसमें आपको ये ऑप्शन यहाँ पे चेंज मिल सकता है। यहाँ पे आपको पिताजी, दादाजी, दादी जी के नेम के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिया जाएगा। तो इसी प्रकार से जैसे धीरे धीरे न्यू अपडेट आती जाएंगी तो कुछ कुछ बदलाव यहाँ पे होते जाएगा, आपको मिलता जाएगा। तो अभी सिर्फ आप लोग माँ के नाम से ही फाइल बनाइएगा। जिन जो भी आपके सर्वे के अकॉर्डिंग माताएं घर के मुखिया हैं उनकी फाइल बना सकते हैं। एंड धीरे धीरे न्यू अपडेट आने के बाद आपको हर जब भी न्यू अपडेट आएगी उसमें कुछ ना कुछ परिवर्तन दिखेगा। तो इस प्रकार से हो सकता है आपको यहाँ पे बदलाव देखने को मिल पाए। मान लीजिए किसी परिवार में माता भी नहीं है, पिताजी भी नहीं है, उनको आपको गार्जियन यानी घर का कोई चाचा चाची, दादा दादी हो सकते हैं, उनको करना है मुखिया के रूप में। तो ऐसी कंडीशन में आप लोग पिताजी को भी यहाँ पे मृतक दिखा देंगे, तब आपको यहाँ पे न्यू फाइल के लिए ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग यहाँ पे क्रिएट न्यू फाइल पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार से आप लोग दादा दादी के नाम से यहाँ पे फाइल बना सकते हैं। तो आप लोग जैसे फाइल बनाएंगे तो उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे सारी डिटेल को फिलअप करना है। पहले सबसे पहले आपको मुखिया की फ़ाइल बनानी पड़ेगी। आपको ऊपर लिखा भी होगा कि फैमिली हेड डिटेल्स, आप लोग इस तरह से चेक भी कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि हम लोग किसकी फ़ाइल को भर रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग सारी डिटेल्स को फिलअप कीजिएगा एंड उसके बाद आप यहाँ से फॉर्म को सबमिट कीजिएगा। जैसे आप लोग फॉर्म को सबमिट करेंगे उसके बाद आप अपने ये वाले पेज पे आ जाए। तो अभी हमने किसी की फाइल को सबमिट नहीं किया हुआ है क्योंकि हमारे यहाँ पे दादा दादी के नाम से कोई भी फाइल नहीं बनानी है, तो इसलिए हम सिर्फ आपको इस वीडियो के माध्यम से इस तरह से बता रहे हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग इस तरह से समझ रहे होंगे। तो आप लोग यहाँ पे मान लीजिए हमने वहाँ से फ़ाइल को सबमिट कर ली है एंड उसके बाद दादा के नाम से यहाँ पे उनका नेम आपको इसी प्रकार से दिखाई देगा। उनके सामने आपको यहाँ पे मेंबर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, तो वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से यहाँ पे उनका नेम आएगा। अभी यहाँ पे किसी दूसरी की फ़ाइल मैंने ओपन की है इसलिए उनका नाम आ रहा है। तो आप लोग जब दादा के नेम से करेंगे तो उनकी उनका नेम यहाँ पे आएगा एंड नीचे आपको इसी प्रकार से यहाँ पे शो होगा। तो आप लोग प्लस वाले चिन्ह पे क्लिक करके यहाँ से न्यू मेंबर, उनके घर के जो पोता पोती हो सकते हैं, उनके बच्चे हो सकते हैं, उनके घर के जो बाकी सदस्य हैं उनको ऐड करना है। आप लोग यहाँ से कर सकते हैं। तो यदि उनके कोई भी पोता पोती, कोई भी बच्चे या फिर उनके फैमिली के कोई भी माताएं स्तनपान और गर्भवती हैं तो वो अगर आंगनबाड़ी सेंटर में पंजीकृत है तो आप लोग उन्हें यहाँ से सामने ऑप्शन है, आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको उनकी नेम, उनकी पूरी डिटेल यहीं पे मिल जाएगी। आप लोग यहाँ से सिलेक्ट करके उन्हें ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे ये लड़की उनकी फैमिली की है, आपने उसको टिक किया, नीचे प्रोसेड का ऑप्शन आ रहा है तो आप लोग यहाँ पे प्रोसीड करेंगे। उसके बाद उसकी डिटेल आपने पहले से ही फिलअप की है तो उसकी पूरी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी एंड उसके बाद नीचे आपको फॉर्म को सबमिट करना है। जैसे आप लोग फॉर्म को सबमिट करेंगे तो आपका वो उस फैमिली से जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे आपको उनकी डिटेल को भरने की आवश्यकता नहीं है, पहले से ही उनकी डिटेल सेंटर पे फिलअप की है रजिस्ट्रेशन करते वक्त। यदि पोषण ट्रैकर में वो ऐड नहीं है, आपके आंगनबाड़ी सेंटर में ऐड नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में आपको दूसरा ऑप्शन है, नीचे प्रोफाइल वाले ऑप्शन के सामने आपको क्लिक करना है एंड यहाँ से जो भी सदस्य है उनके घर का तो उनका पूरी यहाँ पे डिटेल आप लोग डाल सकते हैं। एंड दूसरी बात यहाँ पे ये है कि यदि उनके घर के कोई भी छोटे-छोटे बच्चे हो सकते हैं, उनका आधार नहीं बना हुआ है, यदि अभी न्यू बॉर्न बेबी है, हो सकता है उनका आधार नहीं बना हुआ है, तो उनके लिए आपको ये ऑप्शन फिलअप करने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जिन भी ऑप्शन के सामने आपको इस तरह का रेड कलर का आइकन दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये है कि इनको भरना आपको अति आवश्यक है। जब तक आप लोग इनको भरेंगे नहीं इन ऑप्शन को, तब तक आपका फॉर्म सबमिट नहीं होगा इनके बिना। यहाँ पे काफ़ी ऑप्शन, सभी ऑप्शन आपको यहाँ पे रेड स्टार में दिखाई दे रहे हैं इस तरह से। एक सिर्फ यहाँ पे एक आधार नंबर वाला ऑप्शन ही ऐसा है जिसमें आपको रेड कलर का स्टार नहीं दिखाई दे रहा है। तो ये ऑप्शन आप लोग छोड़ देंगे तो भी आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। यदि इसको भरते हैं तब भी आपका फॉर्म सबमिट हो ही जाएगा। तो इस प्रकार से यदि किसी भी बच्चे का, किसी भी लाभार्थी का आधार नहीं है परिवार में, तो आप लोग उसका यहाँ पे आधार नहीं भरने के बावजूद भी उसको उसका फॉर्म सबमिट कर सकते हैं, उसको उस मैम उस परिवार से जोड़ सकते हैं। यहाँ पे बात आती है कि relationship with head of family member.
तो यहाँ पे रिलेशनशिप में भी आप जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको तीन ही ऑप्शन आ रहे हैं, सन, डॉटर और हस्बैंड। तो यहाँ पे मान लीजिए किसी ने दादा या दादी के नेम से फ़ाइल बनाई हुई है, पोता पोती है तो उनके लिए भी यहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा है। और हो सकता है कि उनके घर की बहुएं हैं तो उनके लिए भी यहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो इस प्रकार से आप लोग यहाँ पे देखिएगा और वाइफ का ऑप्शन भी नहीं आ रहा है। तो ये भी आपको न्यू अपडेट आने के बाद हो सकता है यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा। जिन जिन परिवार को आप लोग ऐड कर सकते हैं, जिनका भी ऐड हो रहा है, तो आप लोग इस प्रकार से कर सकते हैं अभी फ़िलहाल। एंड यहाँ पे दादा दादी को भी ऐड करना होता है, ये आप लोग उन्हें ऐड यहाँ पे रिलेशनशिप में नहीं दिखा सकते। तो यहाँ पे तीन ही ऑप्शन आ रहे हैं, तो इसलिए भी आप लोग के कमेंट्स आ रहे थे। तो इस प्रकार से आप लोग एक दो दिन का वेट कर सकते हैं। और इसके बाद अब हम देखते हैं कि आपने हमें पिछली वीडियो पे क्या-क्या कमेंट्स किए थे। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हम पहला कमेंट पूछा गया है, पूरे एरिया का सर्वे करना है क्या सिर्फ आंगनबाड़ी के जो लाभार्थी हैं उनके उनका सर्वे करना है। तो यहाँ पे आंगनबाड़ी सेंटर यानी आपके क्षेत्र में जितने भी सर्वे में डाटा है आपको सभी को यहाँ पे फिलअप करना है। एंड दूसरा कमेंट यहाँ पे है, मैम रिलेशनशिप में तीन ही ऑप्शन आ रहे हैं, सन, डॉटर, हस्बैंड और नहीं आ रहे हैं daughter in law, son in law ये नहीं आ रहे हैं। अगर मुखिया दादा दादी जी हैं तो क्या करें बताइए। तो आप लोग को मैं यही कहूँगी कि आप लोग वेट कीजिएगा, ऐसे परिवार को अभी आप लोग स्किप कर सकते हैं यानी छोड़ सकते हैं। एंड जो भी आपसे जितने भी परिवार हो पा रहे हैं आप लोग करिएगा। जब भी न्यू अपडेट में आपको ये नया चेंजेस देखने को मिल सकता है।
तो ये था हमारा आज का वीडियो। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने स्टाफ पे सभी आंगनबाड़ी वर्कर तक। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और यदि आपके मन में कोई भी सवाल या फिर आपको पोषण ट्रैकर से कोई भी समस्या है, आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप सभी को एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।